Hey guys, good morning and welcome back to my channel. Myself Himanshi and this video is going to be my full day study routine as SSC aspirant. So friends, let's start our day with some beautiful lines. बारिश की बूंदें भले ही कितनी छोटी हो, लेकिन उनका लगातार बरसना बहाव बन जाता है। वैसे ही हमारे प्रयास चाहे कितने ही छोटे क्यों ना हो, ज़िंदगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। सो गाइस, आज मैं सुबह उठी छः बजे एंड उसके बाद मैंने बनाई चाय और मैं चाय लेके आ गई हूँ मस्त मस्त मौसम देखने के लिए। आप भी लो मौसम का मज़ा। एंड वहाँ पे चाय पीने के बाद थोड़ी देर के लिए वहीं पे बैठने के बाद मैं आ गई अपने रूम में एंड मैंने थोड़ा ही बहुत रूम की साफ़ सफाई की, अपने बिस्तर को लगाया सही से, जो कि आप अभी देख सकते हैं। और ये मेरी टेबल है, इसकी भी साफ़ सफाई मैं करूँगी, लेकिन आने के बाद जब मैं पढ़ूँगी। तो रूम की सफाई करने के बाद मैं हमेशा कॉलेज में जाने से पहले घर की सफाई करके जाती हूँ, थोड़ी बहुत जितनी मेरे से होती है, थोड़ा टाइम होता है तो मैं झाड़ू निकाल देती हूँ हमेशा। तो अभी मैं झाड़ू ही निकाल रही हूँ एंड उसके बाद फिर कॉलेज के लिए तैयार होंगी। एंड गाइज़, अगर आप Telegram Channel ज्वाइन करना चाहें तो आप कर सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। एक्चुअली वहाँ पर हंड्रेड प्लस एस्पिरेंट्स हैं जो आप सभी की तरह Ssc के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। एंड वहाँ पर डेली मैं आपको न्यूज़पेपर प्रोवाइड करवाती हूँ, द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, जो भी थोड़ी बहुत एडिटोरियल वगैरह होते हैं और जो भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं प्रोवाइड करवाती हूँ। अगर आप चाहें तो आप वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट पूछना हो तो आप चैनल के चैट बॉक्स में जाकर वहाँ पर पूछ सकते हैं। अगर किसी एस्पिरेंट को पता होगा तो वो भी ज़रूर बताएगा और अगर मेरे को पता होगा तो मैं भी ज़रूर बताऊँगी। तो अब नहा धोने के बाद अपने मॉर्निंग के सभी रूटीन वर्क करने के बाद मैं आ गई हूँ कॉलेज के लिए बिल्कुल तैयार। तो अभी चलते हैं कॉलेज में, बैग उठाते हैं एंड चलते हैं कॉलेज में। जब तक हम कॉलेज में पहुंच नहीं जाते तब तक कुछ ना कुछ काम चलते ही रहते, कभी कुछ तो कभी कुछ। सभी तो मैं कैप्चर भी नहीं कर पाती, लेकिन एक वीडियो मैं बनाऊंगी जो मैं सभी ऐसे बनाऊंगी कॉलेज में जाने से पहले जो जो मैं काम करती हूँ, जो जो करती हूँ वो वीडियो मैं बनाऊंगी, जल्दी बनाऊंगी। एंड अभी आप देख सकते हैं मैं आ गई हूँ बस स्टॉप पे, यहाँ पे बस का वेट कर रही हूँ। बस में आने के बाद बस में जाएंगे। एंड अभी मैं पहुँच गई हूँ गाइज़ कॉलेज में। तो मैंने क्लासेस वगैरह लगाई एंड उसके बाद अभी मैं गर्ल्स लोन में हूँ। यहाँ पे थोड़ी देर के लिए ग्रुप Study करेंगे हम सभी फ्रेंड्स एंड उसके बाद चलेंगे घर पे। तो आप देख सकते हैं हमारे कॉलेज को, यहाँ पे इतने मस्त मस्त पेड़ हैं, इनके नीचे बैठना हमें बहुत ज़्यादा पसंद है। हमारी ज़्यादातर कॉलेज लाइफ इन पेड़ के नीचे ही गई है।
तो अभी कॉलेज से आने के बाद मैंने थोड़ी बहुत देर रेस्ट किया एंड उसके बाद मैं अपना बस्ता मीन्स बैग उठा के आ गई हूँ अपने स्टडी रूम में। तो अब मैं करूँगी कुछ कॉलेज की प्रिपरेशन तो कुछ Ssc की प्रिपरेशन। एक्चुअली साथ साथ में कॉलेज की प्रिपरेशन करना भी ज़रूरी है, क्योंकि कॉलेज में यूटी होते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। कॉलेज जब ग्रेजुएशन होगी तभी तो उसके बाद हम Ssc का एग्ज़ाम दे पाएंगे। अगर ग्रेजुएशन में ही री आती रही तो फिर कैसे होगा, इसलिए साथ साथ में कॉलेज का भी करती हूँ मैं। तो अभी मैं क्या करूँगी, अभी मैं करूँगी कॉलेज का। अभी मैं कर रही हूँ मैथ्स, तो एडवांस कैलकुलस का चैप्टर कर रही हूँ मैं फिफ्थ, जो कि है पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। तो अभी मैं उसी के कुछ क्वेश्चंस वगैरह निकालूंगी एंड उसके बाद मैं करूँगी Ssc के लिए कुछ प्रिपरेशन। एक्चुअली कॉलेज में कर लेती हूँ मैं मैथ्स का, तो मैंने तरुण ग्रोवर सर का बैच लिया हुआ है। आप में से बहुत सारे कमेंट करते हैं कि मैथ्स के लिए क्या करें, तो मैं आपको बताती हूँ कि टीचर सभी बेस्ट हैं, आप किसी भी टीचर से पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं कर रही हूँ राकेश यादव सर से एंड मेरे को बहुत अच्छे लगे राकेश यादव सर, एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, वो बिल्कुल बेसिक से करवाते हैं। अगर आप चाहें तो आप बैच ले सकते हैं, मैंने कैरियर विलैब से बैच लिया हुआ है और मैं इंग्लिश के लिए कर रही हूँ। तरुण ग्रोवर सर की मैंने क्लासेस अटेंड की है, उनके सभी नोट्स बनाए हैं क्लासेस के एंड वोकेबलरीज भी मैंने वहीं से की है। और फिर उसके बाद ली मैंने नीतू मैम की बुक। अभी मैं नीतू मैम वाली बुक और तरुण ग्रोवर सर की जो नोट्स हैं उनसे रिवाइज़ करती हूँ चैप्टर्स को एंड क्वेश्चंस निकाल के देखती हूँ। जो भी नीतू मैम वाली बुक्स में है ना, जो भी एक्सरसाइज दी होते हैं वो निकाल के देखती हूँ। और जो भी यूट्यूब से थोड़ी बहुत एक आधी वीडियोस में जो होते हैं ना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, वहाँ से कुछ निकाल के देखती हूँ और जो डाउट होता है उस कॉन्सेप्ट को दोबारा पढ़ती हूँ। और मैथ्स का मैं कर लेती हूँ कॉलेज में ही लाइब्रेरी में। लाइब्रेरी में वीडियो बनाना अलाउड नहीं है, लेकिन मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं भी आपको दिखाऊँ लाइब्रेरी में कि कैसी लाइब्रेरी है और कैसे क्या है। तो अभी मैं वही मैथ्स का ही कर रही हूँ, आप देख सकते हो। मेरी राइटिंग की तरफ तो ध्यान मत देना, एक्चुअली मैं फिफ्थ क्लास में तो फर्स्ट आई थी, आपको बता देती हूँ राइटिंग कंपटीशन में, लेकिन उसके बाद तो मेरी राइटिंग पता नहीं कैसी होती गई। मेरे को खुद को भी कई बार समझ में नहीं आती है एग्ज़ाम्स के टाइम में जब मैं नोट्स उठाती हूँ, लेकिन मैं कभी-कभी कोशिश करती हूँ थोड़ी बहुत राइटिंग को सुधारूँ, लेकिन इतना टाइम कहाँ रहता है आजकल कि राइटिंग को सुधारने का भी टाइम हो। अभी तो जितना काम होता है वही कर ले तो वही बतोरा। एंड गाइज़ अभी थोड़ी देर पढ़ने के बाद मैं आ गई हूँ कुछ खाने पीने के लिए। खाना तो मैंने कॉलेज से आने के बाद भी खाया था, लेकिन कुछ पिया नहीं था, तो अब पीने के लिए मैं कॉफ़ी बना रही हूँ अपने लिए। तो अभी कॉफ़ी बनाने के बाद मैं दोबारा आ गई हूँ रूम में। तो देखो आप कितना अच्छा व्यू है इस खिड़की से। ये मेरे सपनों वाली खिड़की नहीं है, सपनों वाली खिड़की तो दूसरी है जो मैंने सुबह आपको दिखाई थी। ये तो स्टडी टेबल वाली खिड़की है। इसका भी चलो नाम रखेंगे कुछ, आप सजेस्ट करना कमेंट में क्या नाम रखें इसका।
तो अभी मैं यहीं पे बैठ के कॉफ़ी इंजॉय करूँगी एंड उसके बाद फिर दोबारा Study स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं नीतू मैम वाली बुक से करूँगी वोकेबलरीज़, जो ये सिमिलर वर्ड्स होते हैं जिनमें बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। उन कुछ तो मैंने ये कर लिए थे लेकिन कुछ रहते हैं, तो अभी मैं इनको ही रिवाइज़ कर रही हूँ। जो थोड़े बहुत मेरे को ऐसे लगते हैं भाई ये थोड़े बहुत मेरे को आते नहीं है या फिर थोड़ा सा नया सा वर्ड्स है या फिर मैं भूल जाती हूँ, उनको मैं मार्क कर लेती हूँ, जिसे बाद में सोते टाइम मैं एक बार रिवाइज़ कर लूँ जो जो मैंने पढ़ा था, जो जो मेरे को थोड़ा बहुत डाउट में है उनको। रात को सोते टाइम मैं जो आपको Telegram Channel पे भेजती हूँ उनको पढ़ लेती हूँ और थोड़ा बहुत ये पढ़ लेती हूँ। तो अभी मैं यही कर रही हूँ। गाइज़ आज मैंने कई दिनों के बाद बनाया अपने लिए बोनवीटा एंड बोनवीटा बनाने के बाद उसको अपने साथ लेके मैं आ गई हूँ ऊपर, सबसे ऊपर वाली छत पे। एंड यहाँ से देखो आप पूरा गांव दिखता है, देखो सबके घर दिखते हैं। अभी थोड़ी थोड़ी लाइट जस गई है, थोड़ी सी रात होने वाली है, थोड़ी देर में रात हो जाएगी। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ से कैसा व्यू होता है। अभी मैं ऊपर से आ गई हूँ थोड़ी देर टहलने के बाद एंड अभी मैं दोबारा पढ़ने बैठ चुकी हूँ। अभी मैं देख रही हूँ मैं कौन सा चैप्टर करूँ, क्या करूँ। इंग्लिश की मेरे पास ये गाइड है जिसमें एन सी ई आर टी की जो पोएम्स है वो है और इसमें वोकेबलरीज़ आसान हो जाती है। अगर आप वोकेबलरीज़ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप तरुण ग्रोवर सर की क्लासेस देख सकते हैं और आपको N C E R T reading करनी चाहिए जिससे आपकी वोकेबलरी और अच्छी होती है। इसलिए मैं इंग्लिश करती हूँ जिससे मेरी थोड़ी बहुत वोकेबलरी अच्छी हो जाए। मैं थोड़ी बहुत पोएम लेसन्स वगैरह रीड कर लेती हूँ, वहाँ पे जो मुश्किल वर्ड्स लगते हैं उनको गूगल पे से निकाल लेती हूँ और जो भी थोड़े बहुत अलग से लगते हैं उनको राइट डाउन कर लेती हूँ। तो अभी मैंने गाइड में थोड़ी बहुत वोकेबलरी के वही किए थे एंड उसके बाद मैंने थोड़ा बहुत हिंदी का किया। तो आज मैंने किया इंग्लिश, हिंदी, एडवांस कैलकुलस और इंग्लिश जो कि Ssc के लिए और मैथ Ssc के लिए मैंने की थी कॉलेज में कैरियर भी लैब से। तो गाइज़ अब मैं इस व्लॉग का करती हूँ एंड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe and don't forget to comment. <laughs> तो गाइज़ मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए हर हर महादेव।